नमस्कार दोस्तों, आपसे का फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel army and Sarkari Tayari में। एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे दिल्ली पुलिस का यहाँ पर भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पर जो दिल्ली पुलिस की भर्ती है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है, जिसमें आप पूरे भारत से अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी राज्य, किसी भी प्रदेश में आप रहते हैं, आप एलिजिबल होते हैं दिल्ली पुलिस के लिए अप्लाई करने के लिए। बहुत ही अच्छी जॉब होती है, बहुत लोगों का सपना होता है इसे ज्वाइन करना। तो इसका नोटिफिकेशन का बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे थे, इसका नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म भरना भी शुरू हो चुका है। पूरा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है, क्या है पूरा टर्म एंड कंडीशन। उससे पहले आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी को जरूर दबाएं। और अगर आप यहाँ पर BSF CONSTABLE TRADESMAN की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी चक्षु पब्लिकेशन की बुक से कर सकते हैं, क्योंकि ये जो बुक है ये स्पेशली जो है इसके लिए बनाई गई है। इसमें नवीनतम पाठ्यक्रम के ऊपर सारा कुछ आपको मिलेगा। 1600 से ज़्यादा एमसीक्यू है। यहाँ पर जितने भी टॉपिक है सारा कुछ आपको एक ही कह सकते हैं बुक के अंदर कवर हो जाता है, जिसमें करंट अफेयर से लेकर के मैथ, Hindi, English, रीजनिंग सारा कुछ आपको एक ही बुक के अंदर मिल जाता है। वहीं इनकी जो है PRACTICE SET BOOK भी आती है, आप इसे भी खरीदना चाहते हैं तो सारा लिंक मैंने DESCRIPTION में दिया है, वहां से आप इसे परचेज कर सकते हैं। चलिए तो हम आते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर। यहाँ पर मैं बता दूं कि एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर ये भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है दिल्ली पुलिस का, और आपको अप्लाई भी जो है एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से करना होगा। 17 मई 2022 को इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। 17 मई से आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। लास्ट डेट जो है यहाँ पर वो है 16 जून 2022, यानी 16 जून तक आप इसका फॉर्म भर पाएंगे। पेमेंट भी जो है आप 16-17 जून तक कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पर करना है, फॉर्म भी ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। और यहाँ पर जो भर्ती आई है इसमें लड़का हो चाहे लड़की, यानी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकता है, किसी भी राज्य का हो। इसमें जो है सैलरी भी बहुत अच्छी खासी है, पच्चीस हज़ार रुपये से शुरू होगी आपकी सैलरी और अस्सी हज़ार रुपये तक आपकी सैलरी यहाँ पर जाएगी। यहाँ पर बात करें टोटल वैकेंसी की, तो अगर आप यहाँ पर हेड कांस्टेबल मेल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए टोटल वैकेंसी जो है वो, अ, 559 रखी गई है, जिसमें आप देख सकते हैं अलग-अलग कैटेगरी वाइज बटा, बटा हुआ है, जिसमें जनरल हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, ओबी, अ, ओबीसी हो गया, एससी और एसटी हो गया, तो सबका यहाँ पर जो है दिया हुआ डिटेल में कितना कितना वैकेंसी निकल के आया है। वहीं अगर आप यहाँ पर फीमेल है और अप्लाई करना चाहते हैं हेड कांस्टेबल के लिए तो यहाँ पर आपके लिए दो टू हंड्रेड सेवेंटी सिक्स पोस्ट पे भर्ती है। यहाँ पर पूरा, अ, जो है कैटेगरी वाइज दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर जो है बहुत सारा रिलैक्सेशन भी मिलेगा, क्योंकि नॉर्मल जो यहाँ पर एज लिमिट है वो 18 से 25 साल है। जो भी यहाँ पर जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए 18 से 25 साल एज होगा, लेकिन जो ओबीसी है उनको 3 साल की छूट और जो एससी एसटी है उनको 5 साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो भी लोग एलिजिबल हैं यहाँ पर रिलैक्सेशन लेना चाहते हैं वो यहाँ पर रिलैक्सेशन का लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर पूरा कैटेगरी दिया हुआ है कि किनको कितनों कितना रिजर्वेशन मिलेगा एज के अंदर, तो आप इसे भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है, स्पोर्ट्स वगैरह आपने खेल रखा है, एनसीसी का सर्टिफिकेट है, तो भी यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, तो भी आपको यहाँ पर जो है बहुत सारा जो बेनिफिट है वो भी अलग से यहाँ पर दिया जाएगा।
बात करते हैं इसमें क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन के ऊपर हम आते हैं यहाँ पर, तो बोला गया कि जो भी बारहवीं पास यानी ट्वेल्थ पास कर रखा है, चाहे आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी से भी कर रखा हो, ट्वेल्थ अगर आपने पास कर लिया या फिर उसके बराबर कोई और सर्टिफिकेट है ट्वेल्थ के बराबर, तो आप एलिजिबल इसके लिए अप्लाई करने के लिए। लेकिन आपको यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट भी देना होगा। English में 30 वर्ड पर मिनट का टाइपिंग टेस्ट रखा गया है। Hindi में अगर आप देना चाहते हैं टाइपिंग टेस्ट तो 25 वर्ड पर मिनट आपको यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट देना होगा, यानी कि टाइपिंग आपको आना चाहिए। वहाँ पर टाइपिंग का भी टेस्ट होगा। अगर आपको टाइपिंग नहीं आता, अगर आप फॉर्म भर देते हैं तो आप उसे सीख भी सकते हैं, क्योंकि इसको ये जो टाइपिंग टेस्ट है आपका एग्जामिनेशन ऑनलाइन एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर कराया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको बेनिफिशियल अगर आपको लगती है या फिर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसे देख सकते हैं। फ़ी पेमेंट की बात करूँ तो जो जनरल और ओबीसी है उनके लिए सौ रुपये की फ़ी पेमेंट है। जो महिला है, लड़की है, उनके लिए कोई पैसा नहीं लगेगा। एससी एसटी के लिए भी कोई पैसा नहीं लगेगा। जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पर सौ रुपये का फीस लग जाएगा। तो ये भी यहाँ पर मैंने आपको क्लियर कर दिया कि कैसे अप्लाई, कितना फ़ी आपको लगने वाला है। और इसके अलावा हम बात करते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पर जो है कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन होगा सौ नंबर का। उसके बाद आपका फिजिकल कराया जाएगा, दौड़ वगैरह फिजिकल मेजरमेंट होगा। टाइपिंग टेस्ट जो कि मैंने आपको बताया वो पच्चीस नंबर का होगा और कंप्यूटर टेस्ट जो है यहाँ पर दिल्ली पुलिस के द्वारा कराया जाएगा, जो कि क्वालिफाइंग होगा, सिर्फ और सिर्फ आपको पास करना होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर कराई जाएगी। नॉर्मल आप देख सकते हैं किस पैटर्न में क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा, ये पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप इसे देख सकते हैं। मैंने DRISCRIPTION में लिंक दिया है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं नोटिफिकेशन को। साथ ही साथ अप्लाई करने का लिंक भी आपको मैंने DRISCRIPTION बॉक्स में दे दिया है। बात करते हैं यहाँ पर रनिंग की, तो रनिंग के लिए अगर देखा जाए तो सोलह सौ मीटर की आपकी रनिंग कराई जाएगी, लॉन्ग जंप एक होगा और यहाँ पर हाई जंप भी कराया जाएगा। जो तीस साल तक के हैं उनके लिए यहाँ पर टाइमिंग अलग है, जो चालीस तीस से चालीस साल के बीच में उनके लिए टाइमिंग अलग रखा गया है, और जो यहाँ पर जो है चालीस साल से ऊपर के एज के हैं तो उनको यहाँ पर जो है अलग टाइमिंग, मतलब यहाँ पर जो है कह सकते हैं क्राइटेरिया रखा गया। तो आप इसे चेक कर सकते हैं। फीमेल के लिए भी यहाँ पर सब कुछ अलग है, एज के अनुसार यहाँ पर जो है सारा कुछ रखा गया है, चाहे वो रनिंग हो चाहे यहाँ पर लॉन्ग जंप हाई जंप हो। हाइट की हम बात करें तो यहाँ पर मेल का 165 हाइट बोला गया है, लेकिन रिलैक्सेशन 5 सेंटीमीटर का मिल जाएगा जो एसटी कैंडिडेट है, या फिर जो भी हीली एरिया से आते हैं उनको 5 सेंटीमीटर का छूट यहाँ पर मिलेगा। वैसे 165 नॉर्मल है तो आपका होगा ही। यहाँ पर जो है चेस्ट 78 बोला गया है नॉर्मल, और लड़कियों का 157 हाइट है। यहाँ पर ये भी याद रखना है, जो हिली एरिया से उनको 5 सेंटीमीटर का छूट, या फिर जो एस सी एस टी जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए भी 5 सेंटीमीटर का छूट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये बेसिक सी जानकारी थी जो मैंने आपको बता दी। जितने भी इन्फॉर्मेशन थी जो आपको जानना जरूरी था वो सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने दे दिया। इसकी लास्ट डेट याद रखना है 16 जून 2022 है। जितने लोग एलिजिबल है बिल्कुल आप अप्लाई करें, क्योंकि बहुत ही अच्छी जॉब होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। सारा लिंक आपको DRISCRIPTION में मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।